Hello students, welcome to my channel Dynamic Math. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेन का लीनियर इक्वेशन का एक्सरसाइज थ्री डी का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आगे का सारा सॉल्यूशन हम लोग आज देखेंगे। तो इसके पहले वाले सारे क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है, फिफ्टीन से पहले के जितने भी क्वेश्चन हैं सबका सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर के उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, find the value of k। आपको के का वैल्यू फाइंड करना है। For which each of the following system of linear equation has an infinite number of solutions. आपको कंडीशन यूज करना है कौन सा, इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस का। मैंने आपको सारे वीडियो में आपको बताया है तीन कंडीशन, एक होता है नो सॉल्यूशन का कंडीशन, एक होता है यूनिक सॉल्यूशन और एक होता है इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो यहाँ पर आपको इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन का यूज करना है, ओके, और सारे क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है और के का वैल्यू फाइंड करना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को लिख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए ये क्वेश्चन है two x plus three y is equal to में सेवन के माइनस वन इंटू में x plus k plus two into में y is equal to three k. तो सबसे पहले इसको हम लोग अरेंज कर लेते हैं अच्छे से। तो देखिए इसको हम लोग क्या लिखेंगे, ये two x plus three y है, two x plus three y, ये प्लस सेवन है, इधर आया तो माइनस सेवन हो गया, इक्वल टू में इधर जीरो हो जाएगा। ये है आपका के माइनस वन इंटू में x plus k plus two into में y, ये प्लस थ्री के है, इक्वल टू किधर आएगा तो माइनस थ्री के होगा, इक्वल टू में जीरो। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, a one b one c one a two b two और सी टू का वैल्यू को लिख लेंगे। देखिए सबसे पहले ए वन लिखते हैं तो ए वन जो है वो टू है, फिर बी वन लिखते हैं थ्री है, और फिर सी वन लिखते हैं माइनस सेवन है। फिर हम लोग a two b two c two, ये ए टू है, ये बी टू है और ये सी टू है। तो ए टू को हम लोग लिख लेते हैं के माइनस वन, फिर बी टू को लिखते हैं के प्लस टू, और फिर सी टू को लिखते हैं माइनस में थ्री के, माइनस में थ्री के। ये हो गया। अब हमको कंडीशन का कौन सा यूज करने बोला है, हमको कंडीशन यूज करने बोला है इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो हम लोग यहाँ लिख लेते हैं बाय, तो आपको कौन सा कंडीशन यूज करना है, इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन का कंडीशन हमको यूज करना है। तो इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन का कंडीशन मैंने आपको बताया है क्या होता है, a one by a two equal to b one by b two equal to c one by c two. इसमें तीनों इक्वल होता है। अब सबका वैल्यू को हम लोग यहाँ पर पुट कर लेते हैं, तो सबका वैल्यू पुट करते हैं। ये ए वन है तो ए वन का वैल्यू यहाँ पर टू दिया गया है, टू लिख लेते हैं। ए टू के माइनस वन है, k minus one equal to b one, b one जो है वो थ्री है, बी टू, बी टू जो है वो के प्लस टू है, और ये है आपका सी टू, सी टू जो है वो माइनस थ्री के है, और सी टू जो है, सॉरी सी वन, ये सी वन है तो सी वन जो है वो माइनस सेवन है, तो हम लोग यहाँ माइनस सेवन लिख लेते हैं, माइनस सेवन, और सी टू जो है वो माइनस थ्री के है, माइनस थ्री के। सबका वैल्यू हम लोग पुट कर लिए यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल है, यहाँ पर तीनों इक्वल है, तीनों जो है इक्वल है, ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल है, यहाँ पर तीनों इक्वल आ रहा है। इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन में तीनों इक्वल होता है, A one by A two, B one by B two, C one by C two, तीनों इक्वल है। जब यहाँ पर तीनों इक्वल है तो कोई भी दो को लेकर के हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, या तो इन दोनों को लेकर सॉल्व कर सकते हैं, या फिर इन दोनों को लेकर सॉल्व कर सकते हैं, या फिर इन दोनों को लेकर के भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो कोई भी दो लेकर के आप सॉल्व कर सकते हैं, आंसर सेम आएगा। तो हम लोग इन दोनों को लेकर के सॉल्व कर लेते हैं, के का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो थ्री को के से इंटू करेंगे, थ्री के माइनस थ्री को वन से इंटू करेंगे, थ्री इक्वल टू टू को के से इंटू करेंगे, टू के प्लस टू को टू से इंटू करेंगे तो फोर होगा। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, थ्री के ये प्लस टू के इक्वल टू के इधर आया तो माइनस में टू के होगा, इधर फोर है, ये माइनस थ्री इधर आया तो प्लस थ्री हो जाएगा। थ्री के में टू के को माइनस करेंगे तो आएगा के is equal to four plus three seven हो जाएगा। तो ये के का वैल्यू आपका सेवन आ गया। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखते हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर ये है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपका, two x plus k minus two into में वाई इज इक्वल टू में k, six x plus two k minus one into में वाई इज इक्वल टू में टू के प्लस फाइव। तो सबसे पहले इसको हम लोग अच्छे से अरेंज कर लेते हैं। तो ये हो गया आपका two x plus k minus two, k minus two into में वाई, ये प्लस के है, इक्वल टू के इधर आएगा तो माइनस के होगा, इक्वल टू में इधर जीरो हो जाएगा। ये है आपका six x plus two k minus one into में वाई, ये प्लस टू के प्लस फाइव है, इधर आया तो माइनस टू के प्लस फाइव हो जाएगा, इक्वल टू में जीरो है, इक्वल टू के इधर आएगा तो सब माइनस में हो जाता है। ये हो गया। अब हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, A one B one C one, A two B two C two का वैल्यू को हम लोग यहाँ लिख लेते हैं। तो सबसे पहले ए वन लिखते हैं, तो ए वन जो है ये टू है, बी टू, बी टू जो है वो के माइनस टू है, और सी टू, सी टू जो है वो माइनस में के है, माइनस में के, और ये है ए टू बी टू और ये सी टू। तो ए टू को लिख लेते हैं, ए टू जो है वो सिक्स है, बी टू, बी टू जो है वो के टू के माइनस वन है, टू के माइनस वन, और सी टू, सी टू जो है वो आपका माइनस में टू के प्लस फाइव है, माइनस में टू के प्लस फाइव है। ये हम लोग लिख लिए A one B one C one, A two B two C two का वैल्यू को। अब हमको के का वैल्यू फाइंड करना है इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन के कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं by infinite number of solution. तो देखिए यहाँ पर लिख लेते हैं बाय तो हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं by infinite number of solution. आपको इन्फाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन के अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करना है। तो इन्फाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन का जो कंडीशन होता है वो होता है आपका A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, तीनों इक्वल होता है। अब सबका वैल्यू को यहाँ पर हम लोग देख करके पुट कर लेते हैं। ए वन, ए वन का वैल्यू टू है, अपॉन में ए टू, ए टू का वैल्यू सिक्स है, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स कट जाएगा ये। बी वन, आपका बी वन जो है ए वन, एक सेकेंड, चलिए अब देखिए यहाँ पर बी वन जो है आपका, मैंने यहाँ पर लिख दिया है क्या, बी वन, बी वन जो है वो के माइनस टू है, के माइनस टू। देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा उल्टा लिख दिया था, ये ए वन है, ये बी वन है और ये सी वन था। ओके, तो यहाँ पर काट के आप लोग लिख लीजिएगा। तो हम लोग यहाँ पर वैल्यू को पुट कर लेते हैं एक बार फिर से। तो ये हो गया आपका। फिर बी टू, बी टू जो है आपका टू के माइनस वन है, two k minus one equal to में सी वन, सी वन जो है आपका माइनस के है, अपॉन में C two, C two minus two k plus five है, माइनस टू के प्लस फाइव है। ये सबका वैल्यू पुट कर दिए। अब देखिए यहाँ इसको फिर से एक बार लिख लेते हैं, one by three is equal to इधर हो गया आपका के माइनस टू, ये हो गया टू के माइनस वन और ये हो गया आपका माइनस में के, इधर हो गया आपका माइनस टू के प्लस फाइव। अब देखिए ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल है, यहाँ पर तीनों जो है वो इक्वल है, तो कोई भी दो लेकर के आप सॉल्व कर सकते हैं। इन दोनों को लेकर सॉल्व करोगे फिर भी आंसर सेम आएगा, इन दोनों को लेकर सॉल्व करेंगे फिर भी आंसर सेम आएगा, या फिर इन दोनों को लेकर सॉल्व करेंगे फिर भी आंसर सेम आएगा, क्योंकि तीनों जो है वो एक दूसरे के इक्वल है। ओके, तो हम लोग कोई भी दो लेकर के सॉल्व कर लेते हैं, तो हम लोग इन दोनों को लेकर के सॉल्व कर लेते हैं। चलिए सॉल्व करते हैं। One by three is equal to k minus two into में two k minus one, cross multiply कर लेते हैं। थ्री को के से इंटू करेंगे, थ्री के माइनस थ्री को टू से इंटू करेंगे सिक्स होगा। अभी पूरे को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सेम रहेगा टू के माइनस वन। अब ये थ्री के हो गया प्लस टू के इक्वल टू किधर आएगा तो माइनस टू के होगा, इधर आपका माइनस वन बच गया, ये माइनस सिक्स इधर आया तो प्लस सिक्स हो गया। अब हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं इसको, थ्री के में टू के गया तो केवल के बचेगा और माइनस प्लस माइनस सिक्स में वन माइनस करेंगे तो फाइव हो जाएगा। ये आपका के का वैल्यू फाइव आ गया। तो ये दो क्वेश्चन आपको आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं जल्दी हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।